जानकारियों को हमसे साझा करने के लिए।
अगली खबर की ओर, नीट यूजी पेपर लीक मामले में सीबीआई की जांच जारी है। सीबीआई ने इस मामले में दो और आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इन दोनों को ही पटना से गिरफ्तार किया गया है। दोनों आरोपियों से पूछताछ जारी है। गिरफ्तार किए गए आरोपियों को आज सीबीआई विशेष कोर्ट में पेश करेगी। इन गिरफ्तार आरोपियों में एक परीक्षार्थी है और दूसरा एक परीक्षार्थी के अभिभावक है। आज सीबीआई की पूरी कोशिश रहेगी कि इन्हें रिमांड पर लिया जा सके। इसके साथ ही अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए छानबीन जारी है।
तो नीट जो कि अननीट रहा और इसके लिए लगातार कोर्ट में पेश किए जाने वाले हैं आरोपी। आज विशेष अदालत में आरोपियों की पेशी होनी है और सीबीआई की कोशिश पक्का होगी कि वो आरोपियों को रिमांड मिले, क्योंकि बहुत से ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब मिलेंगे, बहुत से ऐसे राज हैं जिनसे पर्दा उठेगा। तो नीट यूजी के जो मामले हैं उसमें दो और, और आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है।
जी।
राजनीतिक रसूख की बात यहाँ सामने आ रही है, तो सीबीआई ने पटना से इन्हें गिरफ्तार किया है और ये गिरफ्तारी जब हुई है तो रिमांड पर लेने के बाद कहीं ना कहीं बहुत से ऐसे पेच हैं जो खुलते हुए नजर आएंगे नीट यूजी मामले में।
जी आज और हमने लगातार कुछ दिनों से देखा है कि अलग अलग राज्यों में नीट यूजी 2024 के परीक्षा लीक होने के मामले को लेकर अलग अलग गिरफ्तारियां हुई हैं और आज जब विशेष अदालत में इन दो आरोपियों को पेश किया जाएगा तो उसमें एक परीक्षार्थी और दूसरा परीक्षार्थी के अभिभावक शामिल होंगे।
चलिए, तो अब नीट के बाद आपको लिए चलते हैं मध्य महाराष्ट्र की तरफ। जी हाँ, जहां अलग अलग हिस्सों में।